हाई दियर स्टुदेंट्स दिस दे रन्ना क्लासेश प्लीज लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब इस चैनल थैंक यू गुद मॉनी बच्चों चलिए आज हम पढ़ते हैं आर्टिकल्स आर्टिकल्स पहले तो जाने आर्टिकल्स से दो प्रकार क्यों होते हैं इंडिफिनिट आर्टिकल्स इंडिफिनिट आर्टिकल्स और डिफिनिट आर्टिकल्स अब समझते हैं पहले इसको समझते हैं इंडिफिनिट आर्टिकल्स क्या होता है इंडिफिनिट आर्टिकल्स में ए और अन आता है और इंडिफिनिट आर्टिकल्स में क्या होता है द आता है इंडिफिनिट आर्टिकल्स में ए अन आता है और इसमें द आता है ये इंडिफिनिट आर्टिकल्स में हम इंडिफिनिट में हम क्या करते हैं इसमें आता है वावेल वावेल्स एंड कॉंसोनेंट अब वावेल्स के लिए हम क्या यूज करते हैं वावेल्स के लिए हम आइन का प्रियोग करते हैं वावेल्स के लिए हम आइन का प्रियोग करते हैं यह लिख देजिए यूज आफ आइन एन कॉंसोनेंट के लिए क्या आप यूज करते हैं यूज अफ ए अब देखते हैं पहला यह हो गया वोबल्स के लिए अन का प्रियो करते हैं और कांसोनेंट के लिए एक प्रियो करते हैं अब इसमें कुछ क्या इंटरनेशनल लेबल के हिसाब से साउंड का भी यूज करते हैं क्या हमको एक भी ध्यान देना क्या साउंड के हिसाब से साउंड के हिसाब से भी हम क्या करते हैं यूज का ए एन का प्रियो करते हैं कि साउंड के हिसाब से ए एन का यूज जब तीन तीजे देखेंगे पहले इंडिफिनिट आर्टिकल्स में ए एन आता है और एक में पॉइंट होता है जो क्या साउंड के हिसाब से साउंड के हिसाब से भी क्या यूज होता है आर्टिकल्स जैसे एक देख लेते हैं यूज आफ कॉंसोनेंट पहले देख लेते हैं मतलब एक का यूज आफ ए जैसे हो गया हमारा ये ट्विंटी वन होते हैं और ये फाइफ होते हैं नंबर से कॉंसोनेंट टॉंटी वन होते हैं वोबेल्स कित्ते होते हैं फाइफ होते हैं जैसे देखिए इसमें रहेगा कॉंसोनेंट में क्या आएगा जैसे एक काउ ए डॉग ए मैं ए बोई ये नाउन है नाउन के हिसाब से ही बनेगा और हमको क्या देखना है सुरू का फास्ट लेटर देखें ये फास्ट लेटर है फास्ट लेटर है फास्ट लेटर है हमारा फास्ट लेटर किसी भी नाउन का जो किसी भी नाउन का फास्ट लेटर जब क्या रहेगा कॉंसोनेंट रहेगा तुहां पर क्या यूज करेंगे एक अपर करेंगे जैसे देखिए एक अप एक अपन एसीप ए जग्ण और इसने कुछ वाड़ है ए फैट मैं ए जंगल अपने ये जंगल नहीं है ए पीकॉक ए पीकॉक ए लायन ए टाइगर ए बॉर्ड ए फैस तो यहां पे जितने भी वर्ड है देखे जितने भी वर्ड हमने यहां पे लिखा है सब के आगे क्या आया है ए आया है क्या आया है क्यूं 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 आया क्यूंकि हमारा यह फर्स्ट लेटर जो नाउन है यह नाउन है नाउन प्रो नाउन आगे बताएंगे यह जो नाउन है जो नाम है किसी का भी नाम है यह सब नाम है नाम है नाम है यह सब क्या एक नाम है तो जितने भी नाम होंगे उसके आगे क्या आएगा ए आएगा जितने भी नाम होंगे ए आएगा जितने भी नाम होंगे क्या आएगा A आएगा देखिए शुरू का लेटर क्या है C है A आया शुरू का लेटर P है A आया यह वैसे ही consonant है शुरू का लेटर क्या है S है A आया शुरू का लेटर क्या है J जंगल A आया शुरू का लेटर F है A आया शुरू का लेटर P है A आया सुरू का लिटर ay ay naseírat, जितनी भी लाउन का फर्स लिटर होगा या नाम का पहला अच्यर होगा, उसके पहले क्या आ добрay गा a क्यूंकि ये क्या क्या राउन है अधर हम देखते है आयन का प्रयोग अधर बाक बाक मिंस वैंन का प्रयोग आयन का यह कित्ते होते हैं 5 लेटर होते हैं कौन-कौन होता है कि ए कि ए आई को यो वोबेल्स में जित्ते भी वर्ड होंगे उनके सामने क्या आएगा आयन का प्रियों आएगा जैसे और यह कौन सा होगा फॉस्ट लेटर होगा किसका ना उनका फॉस्ट लेटर होगा किसका ना उनका देख लेते हैं जैसे क्या जैसे एन अंट देखिए यह क्या है एक वोबिल है और यहां पर क्या आया एन आया एन एलिफेंट एन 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 एम्डेला एन एग एन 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 एग रिखन, एक करें को नर आ इंक, और गवक, इनक पत, एंप पार야 पार हाब स्भınt एंप पार्ब कि ट खाहिए आयन एगल तो देखिए जितने भी वोर्ड है जितने भी वोर्ड हमने यहां पर लिखा है इन सब के आगे क्या जा है आयन का यूज हुआ है आयन का यूज क्यों है क्योंकि यह जितने भी वोर्ड है वो क्या है वोबेल्स है और वोबेल्स का यही नियम है कि जितने भी वोर्ड के वोबेल्स होंगे उनके आगे क्या लगेगा आयन आर्टिकल्स लगेगा अब देखिए कुछ साउंड के हिसाब से कि शाउंड के हिसाब से ए और अन का प्रियोग कैसे करते हैं साउंड के हिसाब से यूज आफ ए ए एन ए जैसे देखिए कुछ सॉट फॉर्म होते हैं इसमें जैसे हम ले लेते हैं सॉट फॉर्म में कि ए इम क्या है एम एक कॉंसोनेंट है एक कॉंसोनेंट है इसको चाराण कैसे हो रहा है इसके पहले इंटरनेशनल लेबल वह स्थित की हम sound के हिसाब से sound के हिसाब से क्या लगाते है ए एन का प्रियोग करते हैं जैसे M M A अब देखिए M A क्या है हिंदी में A क्या है एक क्या है एक वोबिल है स्वर है क्या है एक वोबिल है न तो यहां पे क्या लगेगा तब यहां पे हम क्या लगाएंगे एन लगाएंगे क्या लिखेंगे एन एम ए एन एम ए क्योंकि क्या sound आ रहा है एक का sound आ रहा है और एक देख लेते हैं M L L जैसे देखते हैं इसमें, इसमें क्या sound आ रा है M, क्या sound आ रा है M M की sound आ रा है sound हमारा क्या निकल रहा है M, तब हम क्या लिखेंगे आएन एम एल ए एम एल ले जैसे देख लिए एम बी ए इसमें साउंड क्या आ रहा है एम तो यहां पर क्या रहेगा आएन एम बी ये आप कुछ और देख लेते हैं जैसे बी ये का देख लेते हैं बी ए वैसे भी बी का साउंड आ रहा है तो यहां पर क्या लगेगा ए लगेगा बी का यहां पर क्या साउंड आ रहा है बी का का रहा है क्या साउंड आ रहा है बी का, बी क्या है, कॉंसोनेंट है, बी क्या है, कॉंसोनेंट है, तो यहाँ पर क्या लगेगा, ए, बी कॉम, अब देखे, अब इसमें एक मेंट है यह, जैसे हम यूनियन बैंक लिखते हैं, अब देखे, इसका साउंड क्या रहा है, इसका साउंड क्या रहा है, यू, यू का साउंड रहा है, जब यू का साउंड रहा है, तो क्या लिखेंगे, Union bank नए तो क्या हो जाएगा Union bank यह क्या है यू क्या है यह consonant यू क्या है वोबेल है यू क्या है वोबेल है बट हमको जो sound मिल रहा है किसका मिल रहा है कांसोनेंट का है, जो हमको साउंड मिल रहा है, वो किसके मिल रहा है, कांसोनेंट का, तो हम क्या यूज करेंगे, यू, देखे, यू, यू आ रहा है, तो क्या हो गया, ए यूनियन बैंट, जैसे, यूनिवर्सिटी, अब यहां पे जो, यहां पे जो क्या रहा है, यू, देखे, यू, देखे, तो سाउंड क्या रहा है, यू का रहा है, तो क्या लिखेंगे, ए यूनिवर्सिटी, ए यूनिवर सिटी क्या लिखेंगे ए यूनिवर सिटी अब इसमें एक और देख लेते हैं यूरोपियन क्या यूरोपियन देखिए यहां का वर्ड इस्टार्ट अप वर्ड क्या है इ है यूरोपियन यहां पर इसाइलेंट है इस्टार्ट अप वर्ड हमारा क्या है इ है इस्टार्ट अप वर्ड इ है पर इूरोपियन क्या यूज हो रहा है यू प्रोनाउंसियसन क्या आ रहा है यू आ रहा है तो हम इसके आगे क्या लगाएंगे ए यूरोपियन ए यूरोपियन ए यूरोपियन प्रोनाउंसियसन के हिसाब से क्या रहा है हमारा साउंड क्या निकल रहा है यू यूरोपियन यहाँ पर क्या E आ रहा है वोबिल है पर शाउंड के हिसाब से इसका U आ रहा है यूरोपियन मैन तो यहाँ के हिसाब से हम क्या लगाएंगे A लगाएंगे अब सिम इसी तरह से देखिए इसमें इसमें भी एक और रहेगा जैसे होनेस्ट एंन ओनेस्ट इसको पढ़ते हैं क्या है ओनेस्ट ऑनेस्ट सावन के सबसे क्या पढ़ते हैं एन ओनेस्ट एन ओनेस्ट जिससे हावर्स को आवर्स पढ़ते हैं एन आवर्स क्या स्पेलिंग होता है हो यू आर एस चले देखिए अब इंडिफिनिट आर्टिकल्स में कुछ साइलेंट्स वर्ड भी है उसको देख लेते हैं जैसे हमने तीन वर्ड लिया है यहां पर साइलेंट्स वर्ड और इसके आगे एन का यूज होगा है क्या है यह कॉंसोनेंट क्या दिख रहा है कॉंसोनेंट एज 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 क्या दिख रहा है एज क्या है एक कॉंसोनेंट है पर इसको क्या हम यूज करते हैं वो विल्स में यूज करते हैं इसको समझते हैं देखिए ए पढ़ते हैं इसको एपढ़ते हैं पढ़ते हैं क्या पढ़ते हैं क्या पढ़ते हैं इसको एह साउंड कैसी मोस्राइए फिरम सबसे ही हो इसством करें Wobbal है औऑ क्या है Wobbal है और यह h क्या है Kность है तो हम Sound के हिसाब से क्या करेंगे An का यूज़ लगाएंगे An Honest Boy An Honest Boy तो यह क्या हो गया हमारा यह Wagels हो गया देखिये An Honest Honest है तो इहां पर क्या हो रहा है owners sound किसका आ रहा है O का O क्या है श्वर है मतलब वोबेल्स है तो हम यहाँ पर क्या यूज़ करेंगे N का यूज़ करेंगे N Overs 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 को short form में कैसे लिखते है HR Horse घंटा तो यह हमारा क्या है H है H क्या है Consonant है पर हम यूज़ क्या करेंगे वोबेल्स में तो इसका क्या हाँ जाएगा N Overs N Overs अब देखने हैं देखते हैं Indefinite articles खतम हो गया अब देखते हैं क्या ग क्या है वोज़ नंगगे जेखते हैं हमाँ आएपगे लिए दुछ आएगे लिए जग्दउ़ आएगे लिए